हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा Busy BLS के बेनिफिट। तो दोस्तों, काफ़ी लोग Busy Software को यूज करते हैं, लेकिन जो भी BLS के जो बेनिफिट हैं उसका उपयोग नहीं करते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं उनका जो भी BLS है उसको अपडेट ही नहीं कराते, क्योंकि उन्होंने जो परचेज किया है यानी सॉफ्टवेयर जो परचेज किया है ओनली सेल परचेज के लिए किया है। GST रिकन्सिलेशन या फिर अदर्स जो सर्विस है उसका वो बेनिफिट बिल्कुल भी नहीं लेते, क्योंकि उनको जानकारी नहीं है, इसलिए वो नहीं ले पाते। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए यही बताऊंगा कि अगर आपने रजिस्टर्ड Busy Software परचेज कर रखा है तो आप अपना BLS को अपडेट कराएं और Busy Software के जो, जो भी ऑनलाइन सर्विस है उसका बेनिफिट लें। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए यही बताऊंगा Busy Software का जो BLS है उसको अपडेट कराने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं। तो फर्स्ट अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे हेल्प का जो ऑप्शन है, पहले तो मैं आपके लिए ये बता दूं, अगर आप चेक करोगे तो अगर आपका BLS एक्सपायर है तो यहाँ से रेड कलर में आपके सामने शो होगा, तो आप अपना जो BLS है वो अपडेट करा सकते हो। और BLS update कराने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे तो एक-एक करके डिस्कस करते हैं। तो आपको फर्स्ट हेल्प पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है बेनिफिट ऑफ BLS, इस पे आपको क्लिक करना है। तो फर्स्ट आपका है कि आप ई वे बिल ऑटोमेटिक बना सकते हो अपने Busy Software से। इसके बाद आपका GSTR 2A का रिकन्सिलेशन आप कर सकते हो, GSTR 2B का रिकन्सिलेशन आप कर सकते हो Busy Software से। ये सारे ऑप्शंस की मैंने वीडियो बना रखी है, तो यहाँ पे आप 2A का रिकन्सिलेशन कर सकते हो। GST number है, जो भी आप किसी भी पार्टी के अंदर GST number डालते हो यानी GST number add करते हो तो वैलिडेट का ऑप्शन आता है, तो वहाँ से आप वैलिडेट कर सकते हो। इसके बाद आप GST portal पे जो भी डेटा है उसको आप चेक कर सकते हो कि क्या आपने फाइल किया है और अभी आपके सिस्टम में क्या डेटा है। नेक्स्ट इसका जो बेनिफिट है Busy Mobile ऐप, यानी अगर आपका BLS update है तो आपके मोबाइल में एक एप्लीकेशन होती है Busy Mobile ऐप, उसको आप डाउनलोड कर सकते हो, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी। और उसको डाउनलोड करने के बाद आप अपने Busy Software को अपने मोबाइल में रन करा सकते हो। उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है और अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। नेक्स्ट जो इसका बेनिफिट है Busy BNS app, तो दोस्तों ये एप्लीकेशन है, ये भी आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन का क्या बेनिफिट है कि आप अपने मोबाइल पे Busy Software से आप बिल का पीडीएफ भेज सकते हो, स्टेटमेंट भेज सकते हो। और अगर जो भी आपका बंदा है, यानी अगर आपका कोई सेल्समैन है, उसको कोई रिकॉर्ड आपको भेजना है तो वो भी आप भेज सकते हो। उसको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और अपने नंबर से सिंक करनी है। जैसे ही वो सिंक कर लेगा, सिंक करने के बाद जैसे ही आप अपना स्टेटमेंट या बिल आप भेजोगे तो वहाँ पे ऑप्शन आता है, वो भी मैं आपके लिए बताऊंगा। और लास्ट जो ऑप्शन है BDEP service, तो दोस्तों इसमें क्या होता है, अगर आपकी पार्टी, आपकी पार्टी के पास भी Busy Software है और आपके पास भी Busy Software है, तो एक BDEP ID आपको क्रिएट करनी है। जो बंदा, जो सामने वाले के लिए आप सेल का बिल देते हो तो वहाँ पे एक ऑप्शन आता है, यानी जो भी आपकी पार्टी है उसके पास भी Busy Software है, आपके पास भी Busy Software है, तो आप उससे BDEP ID आप ले सकते हो। और जैसे उसका बिल बनाओगे, बिल बनाने के बाद Busy Software में एक ऐसा सिस्टम है तो आप डायरेक्ट यहीं से आप उसके Busy Software में उसका जो भी सेल का बिल है वो आप ऐड कर सकते हो। और डायरेक्ट उसको क्या करना है, उसको रिसीव्ड करना है और ऐड करना है। ऐड करने के बाद वो ऑटोमेटिक परचेज आपकी सेल उसकी परचेज में ऑटोमेटिक फीड हो जाएगी। तो दोस्तों ये जो बेनिफिट है इसका आप बेनिफिट लेना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट मैं आपके लिए बता देता हूँ कि और क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलते हैं। जो भी BLS के बेनिफिट हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट में आपको ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है, GST मिस यूटिलिटी पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आप देख सकते हो कि Busy अगर BLS आपका अपडेट है तो आप GST portal से डायरेक्ट GSTR 1 की रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हो और GSTR 2A की रिपोर्ट आप डाउनलोड कर सकते हो और इसको रिकनसाइल भी कर सकते हो। इसके बाद GSTR 2B and GSTR 3B जो भी आपने डेटा भेजा है, यानी GST portal पे जो फाइल किया है उसको डाउनलोड करने के बाद अभी आपके पास क्या डेटा है और आपने क्या भेजा है वो आप रिकनसाइल कर सकते हो। नेक्स्ट है ये डाउनलोड करने का प्रोसेस है और ये रिकनसाइल GSTR data, इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये आपके सामने reconcile GSTR 1, GSTR 2A party wise, GSTR 2A voucher wise, GSTR 2B party wise, GSTR 2B voucher wise, GSTR 3B reconciliation, comparison sale GSTR 1 and 3B। ये भी आप कंपैरिजन कर सकते हो कि आपने 3B में क्या डेटा भेजा है और GSTR 1 में क्या डेटा भेजा है। तो ये जो भी ऑनलाइन सर्विस है इसका बेनिफिट लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने Busy Software परचेज किया है तो सेल परचेज के लिए तो आपने परचेज नहीं किया है, क्योंकि इसमें जो भी बेनिफिट है वो उसका लेना बहुत ज़रूरी है। आगे आने वाले समय में अगर आपके पास कोई नोटिस आ जाता है तो उसका जवाब देना बहुत भारी पड़ जाएगा। तो आपको यहाँ पे GSTR 2A की, GSTR 2B की रिकैंसिलेशन आपको करना बहुत ज़रूरी है कि आपने कोई किसी बिल का आईटीसी क्लेम किया है लेकिन आपके जीएसटी पोर्टल पे शो ही नहीं हुआ, तो आपको कैसे पता चलेगा? आपके जो भी सीए हैं वो भी आपको डेली डेली अपडेट नहीं दे सकते, या आठ दिन में या पंद्रह दिन में, वो केवल एक महीने में दे सकते हैं। या फिर बहुत से जो सीए होते हैं वो ओनली एक साल के बाद जो भी आपका आईटीआर जो फाइल करते हो उस टाइम पे आपके लिए GSTR 2A की रिपोर्ट आपके लिए भेजेंगे, उस हिसाब से आप मैच कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आप महीने के महीने आप बिल्कुल चेक करें। चेक करने के बाद अगर आपकी कोई सी भी पार्टी से आप माल परचेज करते हो, अगर वो पार्टी उसका रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं कर रही है तो आप उससे बोल सकते हो कि सर आपका जो रिटर्न है टाइम पे फाइल करो, हमारे पास डेटा रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। तो ये आप GSTR 2A और 2B का रिकन्सिलेशन आप कर सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट है, आपके जो भी जीएसटी नंबर है उसको आप वैलिडेट कर सकते हो। अगर किसी पार्टी का जीएसटी नंबर कैंसिल हो गया है या सस्पेंड हो गया है तो आप यहाँ से पता कर सकते हो। तो दोस्तों आप यहाँ सिंगल पार्टी का भी पता कर सकते हो और मल्टी यानी आपके पास जितने भी अकाउंट है वो भी आप चेक कर सकते हो कि इसमें कौन-कौन सी पार्टी का जीएसटी नंबर जो कैंसिल हो गया है या सस्पेंड हो गया है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट है, ये सब सर्विस का आप तभी बेनिफिट ले सकते हो जब आपका BLS update होगा। नेक्स्ट है वैलिडेट एचएसएन ऑनलाइन। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी आपके एचएसएन नंबर, जो भी एचएसएन नंबर है आपने गलत डाल रखे हैं या फिर उनका एचएसएन नंबर ब्लैंक है तो वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। ये क्या है, डायरेक्ट ये जो भी आपका एचएसएन नंबर है ऑटोमेटिक ऑनलाइन सर्च करके ये आपके लिए बताएगा आपका एचएसएन गलत है या फिर ये इनवैलिड है, तो ये भी आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है, तो दोस्तों ये भी बहुत अच्छा पार्ट है कि आपको पता नहीं चलता कि आपकी कौन सी पार्टी ने उसका रिटर्न फाइल किया है या नहीं किया है, तो ये भी आप पता कर सकते हो। इसका बेनिफिट भी आपको तभी मिलेगा जब आपका BLS update होगा। Check party return file status, इसका मतलब ये होता है, बहुत से लोग इसके बारे में जानते नहीं हैं, अगर नहीं जानते तो इसका भी बेनिफिट लेना बहुत ज़रूरी है। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपकी जो भी पार्टी है मैं इसको आपके लिए एग्जाम्पल के तरीके से समझा रहा हूँ कि अगर इस महीने आपने 10 पार्टी से परचेज किया है, कोई भी गुड्स आप जो परचेज करते हो 10 पार्टी से आपने माल परचेज किया है, तो 10 पार्टी में से कौन-कौन सी पार्टी ने उसका G S T R one file किया है, कौन सी पार्टी ने उसका थ्री बी फाइल किया है, ये सब कुछ आप यहाँ से पता कर सकते हो। तो यहाँ से जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे, check party return file status पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑल ट्रांजैक्शन पार्टीज का जो ऑप्शन है इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से आप मंथ सेलेक्ट कर सकते हो कि कौन से मंथ का आप देखना चाहते हो। दोस्तों इसमें डिटेल वही आएगी जिन पार्टियों से आपने परचेज किया है और उसकी एंट्री आपने अपने Busy Software में कर रखी है, उन पार्टियों की डिटेल ही इसमें आएगी कि अगस्त के महीने में अगर आपने 10 पार्टियों से माल परचेज किया है तो 10 पार्टी में से कौन सी पार्टी ने उसका G S T R one file नहीं किया है वो आप पता कर सकते हो। अगर उसने फाइल भी कर दिया है तो उसकी डेट भी आप पता कर सकते हो। तो दोस्तों ये भी बहुत अच्छा फीचर्स है, इसका भी आपको बेनिफिट लेना ज़रूरी है ताकि आप अपना जो रिटर्न फाइल करोगे, मान लो अगर आप दो ही पार्टी से आप परचेज करते हो, जो भी ट्रांजैक्शन होता है दो ही पार्टी से होता है, अ-, अगर वो पार्टी टाइम पे रिटर्न फाइल नहीं करती है तो आपको टैक्स जमा कराना पड़ सकता है। तो आप यहाँ से चेक करने के बाद ही अपना थ्री बी फाइल करें और G S T R one भी तभी फाइल करें ताकि आपको पता चल जाए कि इन पार्टियों ने रिटर्न फाइल नहीं किया है, तो आप उनसे फ़ोन करके बोल सकते हो। नेक्स्ट जो मैंने आपके लिए बताया था कि ई वे बिल की कॉन्फ़िगरेशन करके आप ई वे बिल बना सकते हो, आप मैसेज भेज सकते हो और मेल जो भेजने का जो सिस्टम है, मेल भी आप अपने पार्टी के पास डायरेक्ट, जैसे आप नया अकाउंट क्रिएट करते हो तो वहाँ पे एक पार्टी मास्टर के अंदर ईमेल का जो ऑप्शन आता है, यानी ईमेल आईडी का जो ऑप्शन आता है, ईमेल आईडी आपको एंटर करनी है और डायरेक्ट जैसे किसी भी बिल को आप बनाते हो या फिर किसी भी स्टेटमेंट को आप सेंड करते हो तो वहाँ पे ईमेल का ऑप्शन आता है। एक बार मैं आपके लिए बता दूँ कि जैसे मेरी ये पार्टी है और यहाँ पे अल्ट पी आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे जो ऑप्शन आता है ईमेल का जो ऑप्शन आता है, अगर दोस्तों आपने ईमेल की कॉन्फ़िगरेशन आपके Busy Software में नहीं कर रखी है, आप अपना जो चैनल है Account Sure Solution, इस पे मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो उसको आप चेक करके ईमेल की कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो। और डायरेक्ट यहाँ पे जो ईमेल का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। डायरेक्ट आप सेंड पे क्लिक करोगे तो आपकी पार्टी के पास मेल चला जाएगा, या फिर अगर आप बिल भेजना चाहते हो बिल भी आप भेज सकते हो और आप स्टेटमेंट भी आप भेज सकते हो। नेक्स्ट जो है आप एसएमएस का अलग है, एसएमएस की जो आपको एक रिचार्ज टाइप सिस्टम होता है, इसके बाद Busy BNS का जो ऑप्शन है तो दोस्तों इसकी भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो आप अपना जो चैनल है वहाँ पे विजिट करके आप चेक कर सकते हो। Busy BNS एप्लीकेशन के थ्रू भी आप यहाँ से जो भी इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपकी पार्टी ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है तो आप पार्टी के पास भेज सकते हो। अगर आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है तो आप यहाँ से जैसे ही जिस मोबाइल नंबर से आपने डाउनलोड की है तो यहाँ पे वो मोबाइल नंबर आपको लिखने हैं। लिखने के बाद जैसे सेंड पे क्लिक करोगे, आपके पास अगर आप बिल भेजना चाहते हो तो बिल आ जाएगा, अगर स्टेटमेंट भेजना चाहते हो तो स्टेटमेंट भी आपके पास आ जाएगा, पीडीएफ फाइल में बन के आएगा और उसको आप जिसको भी भेजना है जिसको आप भेज सकते हो। तो दोस्तों नेक्स्ट जो Busy BLS का जो बेनिफिट है वो भी मैं आपके लिए बता देता हूँ। दोस्तों क्या होता है कि इसकी भी मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है। तो दोस्तों जैसे ही आप आपकी पार्टी के पास Busy Software है, आपके पास भी Busy Software है, आपको उनसे BDEP ID लेनी है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद अगर आप किसी भी पार्टी के लिए बिल भेजना चाहते हो, जैसे यहाँ पे डाटा सेंड पे आप क्लिक करोगे तो अगर आपने जो भी डाटा भेज रखा है वो आपके सामने शो हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो ऑप्शन है, अगर आप किसी भी पार्टी के लिए अगर बिल भेजना चाहते हो तो यहाँ से जैसे ही सेलेक्ट करोगे, तो मैंने इसमें बिल नहीं बना रखे हैं, जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप बिल भेज सकते हो। तो दोस्तों ये जो नेक्स्ट है, जो मैंने आपके लिए बताया था कि BDEP ID create करके आप जो आपकी पार्टी है उसने Busy Software लगवा रखा है तो आप उसके लिए डायरेक्ट उसके Busy Software में आप यहाँ से सेल्स का बिल बनाओगे और उसके भेजोगे तो उसको डायरेक्ट वहाँ पे रिसीव्ड करना है और एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद उसके सिस्टम में ऑटोमेटिक परचेज का बिल ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो Busy Software के जो बेनिफिट है, अगर आपने रजिस्टर्ड Busy Software लगा रखा है और BLS आप रेगुलर अपडेट करवाते हो तो ये जो मैंने आपके लिए ऑप्शंस बताए हैं इनका आपको बेनिफिट ज़रूर लेना है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों अगर आप Busy Software सीखना चाहते हो तो आप अपना जो चैनल है account Sure Solution वो आप ज्वाइन कर सकते हो। Busy Software को यूज करते समय अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने काफ़ी वीडियो Busy Software की अपलोड कर रखी है। दोस्तों ऐसी हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.